आज इस वैलेंटाइंस डे के मौके पर हम लेकर आए हैं ये chocolate biscuit roll. जी हाँ, कोई झंझट नहीं, बस घर पे कुछ Biscuits पड़े हों और आप बना लेंगे ये सुपर यमी डेजर्ट। और ख़ास बात है कि आप ना gass जलाएंगे और ना ओवन, और ये खाने में इतना टेस्टी बनता है कि ऊपर से तो चॉकलेटी लेयर और अंदर से इसमें एक होती है क्रश्ड फिलिंग। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Sonia's Kitchen. तो आइए जल्दी से देखते हैं इस super yummy chocolate biscuit roll को घर में बहुत ही आसानी से कैसे बनाते हैं। तो इसको बनाने के लिए देखिए हमने ले लिए यहाँ पर Biscuits. तो कोई भी बिस्किट जो आपके घर में पड़े हो, नॉर्मल कोई भी बिस्किट आप ले सकते हो, पार्ले जी के भी ले सकते हो या बेकरी के कोई भी ले सकते हो। तो ये 200 ग्राम है। तो बस इनको अब हमें पीसना है, इनका एक महीन सा पाउडर बनाना है। उसके लिए हमने ले लिया है जार और जार में ये सारे Biscuits डाल देंगे और एक इसका पतला सा हम पाउडर बना लेंगे। ये देखिए सब डाल दिए हैं और ये पाउडर बनकर बिल्कुल तैयार है। एक महीन सा आटा फॉर्म जैसे होती है ना, बस ऐसे बन जाता है। और इसको हम, हम एक बड़े बर्तन में निकाल लेंगे जिसमें कि हमें अपनी रोल बनाने हैं। और अब हम इसमें डाल रहे हैं कटे हुए काजू, थोड़े से कटे हुए पिस्ता डाल देते हैं यहाँ पर, थोड़े से कटे हुए बादाम डाल देते हैं। तो आप जो भी अपने हिसाब से dry fruits डाल सकते हो, जो भी हो। छोटी इलायची का पाउडर डाल दिया है यहाँ पर। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ Cocoa powder. तो Cocoa powder कहीं भी बहुत आसानी से मिल जाएगा, अगर नहीं है तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ Desicated coconut. Desicated coconut का कॉम्बिनेशन Biscuits और इसके साथ में बहुत ही अमेजिंग होता है, ये आप ज़रूर डालें, नहीं है तो घिस के भी डाल सकते हो। और इनको हम बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे, देख लेंगे कोई गुठली तो नहीं है इसमें अच्छे से। तो ये देखिए मिक्स होके बिल्कुल तैयार है। अब हम इसमें डाल रहे हैं घी। तो देसी घी का यूज़ किया है, थोड़ा सा मेल्ट कर लिया था। और देसी घी को डालने के बाद इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए मिक्स होके बिल्कुल तैयार है। अब इसका डो बनाएंगे, जिसके लिए हम यहाँ पर दूध का यूज़ करेंगे। तो रूम टेम्परेचर पर ये दूध है और दूध की क्वांटिटी आपके बिस्किट के क्वांटिटी पर डिपेंड करती है और उसके टेक्सचर पर डिपेंड करती है। तो मेरा करीबन यहाँ पर वन बाई फोर कप दूध लग चुका है। तो बस हमें थोड़ा सा ये ध्यान रखना है कि हमारा जो आ, ये जो डो बनता है ये बहुत ज़्यादा लूज़ ना हो और बहुत ज़्यादा टाइट ना हो। ऐसा हो कि हम इसको हाथ पे रख लें और मतलब इसके लड्डू टाइप से बना लें, इस तरह का डो बनना चाहिए। और ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट डो बनकर तैयार हुआ है। बस इसको अब हम लेंगे और इसके हम छोटे-छोटे से Rolls बनाएंगे। आप अपने हिसाब से छोटे बड़े या मोटे पतले कर सकते हो। तो ये मैं आपको बना के दिखाती हूँ एक, ये देखिए। और इसमें जो dry fruits आ रहे हैं ना बीच-बीच में, कितने सुंदर लग रहे हैं इसमें, ये देखिए। तो ऐसे ही हम दूसरा बनाएंगे। तो सारे बनाकर ऐसे ही तैयार कर लेंगे। आप चाहें तो राउंड शेप भी दे सकते हो, अगर बोल शेप देनी है तो आप बोल भी दे सकते हो। तो ये देखिए, इसी तरीके से सारे बना लेंगे। सिलेंड्रिकल शेप देनी है, ऊपर से प्रेस करना है, ये आपकी चॉइस है। ये देखिए। तो बस ऐसे ही मैंने सारे बॉल्स बना लिए हैं और इनको बनाकर ये देखिए ऐसे तैयार कर लिया है। और बस अब हमें करनी है chocolate की कोटिंग। तो यहाँ पर chocolate के लिए हमने यहाँ पर ली है डार्क chocolate. आप कोई भी chocolate ले सकते हो। तो मैंने यहाँ पर अमूल की ये डार्क chocolate ली है। तो बस इसके जो ब्लॉक्स हैं ना, ये देखिए, इसको हम तोड़कर जिस पैन में हमें इसको मेल्ट करना है, जैसे मैं तो microwave में कर रही हूँ तो उसमें कर देंगे। अगर microwave में नहीं करना है तो आप एक डबल बॉइलिंग Method होता है। मैंने एक वीडियो बनाई थी chocolate bounty bar की, तो उसमें ये यही Method होता है कि उसमें आप जैसे पैन में आपने पानी गर्म किया है तो उसके ऊपर एक बर्तन रख दीजिए, उसमें अपनी चॉकलेट्स को तोड़कर डाल दीजिए। वो बर्तन जो है वो पानी से टच नहीं होना चाहिए, सिर्फ स्टीम से आपकी जो chocolate है वो मेल्ट हो जाएगी। वो भी कर सकते हो या फिर आप microwave में दो मिनट के लिए लगा दें। और ये देखिए मैंने microwave में लगाया था तो दो मिनट में ये इस तरह से स्मूथ सा बनकर हमारा जो ये तैयार हो चुका है सिरप। अब इसमें अपना ऐसे एक बॉल डालेंगे, एक रोल डालेंगे chocolate वाला जो हमने अभी biscuits का बनाया था, और इसको ऐसे कोट करेंगे। और कोट करने के बाद मैंने यहाँ पर Butter पेपर की शीट ली थी, तो ये देखिए मैंने ट्रे के ऊपर रखा है, ये Butter पेपर की शीट को फैला दिया है। Butter पेपर नहीं है ना तो आप ऐसा कीजिए, कोई भी नॉर्मल पेपर होता है ना उसको घी लगा दीजिए या तेल लगा दीजिए दोनों तरफ से, तो वो Butter पेपर ही बन जाता है। इसमें डालने का फ़ायदा ये है कि आपका जो ये चॉकलेट्स हैं ये चिपकेगी नहीं सूखने के बाद, बहुत आराम से आपकी जो ये Rolls हैं ये निकल कर बाहर आ जाएंगे। तो देखिए सारे सेट हो गए हैं, इनको अब हम फ्रिज में रखेंगे पाँच मिनट के लिए एटलीस्ट आपको रखना पड़ेगा। और ये देखिए पाँच मिनट बाद हमारी जो Rolls हैं कितने स्मूथली निकल आ रहे हैं। ये देखिए Butter पेपर का ये फ़ायदा होता है। तो ये देखिए बहुत ही आराम से निकल जाएंगे ये। तो बस इस तरह से अब हम इनकी हम प्लेटिंग करेंगे, इसको हम ड्रेसिंग करेंगे। तो मैंने यहाँ पर इस तरह से इनको रख लिया है। और ये जो हमारी Chocolate syrup बचता है ना, बस उसी से हम इसके ऊपर को ऐसे ड्रेसिंग कर देंगे। बहुत ही आराम से देखिए कितने आराम से हो रही है। तो यहाँ पर आप हर्शल चोको जो सिरप आता है ना वो भी आप यूज़ कर सकते हो। और ये जो हमारे इसमें मैंने पिस्ता डाले हैं जो बचे हुए थे, बादाम और काजू बचे हुए थे, वो आप इससे इसकी गार्निश कर दीजिए। तो ये देखिए कितनी अमेजिंग सी रेसिपी बनती है वैलेंटाइन डे पर। और जैसे कि हम हर बार चॉकलेट्स केक वगैरह खाते हैं तो इस तरह से भी आप इसको इनोवेट कर सकते हो। तो ये देखिए मैं आपको काट कर दिखाती हूँ। तो ऊपर से chocolate की लेयर और अंदर से इसमें ये जो क्रश्ड फीलिंग होती है ना, ये बहुत ही अमेजिंग होती है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दें और मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के साथ कर दें, जिससे कि मेरे सारे के सारे नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिलें जो भी मैं अपलोड करती हूँ। तो बस आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे ऐसे ही किसी फ्रूटफुल वीडियो में। तब तक के लिए take care and bye bye.